Uttarakhand कांग्रेस अध्यक्ष Pritam Singh से दिल्ली के विशेष संवाददाता अमित दुबे ने खास बातचीत की। इस दौरान Pritam Singh ने कहा कि इस बार दिल्ली में कांग्रेस सभी सीटें जीतने जा रही है। 2014 और 2019 के लोकसभा चुनाव में बड़ा अंतर है।
तारीख होने दिल्ली का चुनाव छठे चरण यानी बारह तारीख होने वाला है। Uttarakhand की अगर हम बात करें तो Uttarakhand के कई नेता जो है वो इस समय दिल्ली में मौजूद हैं, लगातार चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं। कांग्रेस अध्यक्ष Pritam Singh जी हमारे साथ हैं। प्रीतम जी, खासतौर पर बात करें कि पिछली बार दिल्ली में सभी सीटें बीजेपी की थी, इस बार पिछली बार एंटी इनकम्बेंसी की बात कही गई थी, इस बार ऐसी चीजें नहीं है। आपको लगता है इस बार कांग्रेस किस, किस तरह फाइट कर पाएगी?
देखिए, जब हम 2014 का जिक्र करते हैं तो उस समय देश के प्रधानमंत्री जी ने बड़े बड़े वादे बड़े बड़े स्वप्न जो है देश के लोगों को दिखाए और लोगों ने भरोसा किया और भरोसा करने के बाद प्रचंड बहुमत से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी। लेकिन पाँच साल के कार्यकाल में जो वादे 2014 में किए गए थे उस पर सरकार ने पीछे मुड़ करके नहीं देखा। लोगों में आक्रोश है और स्वाभाविक बात है, जब आम जन आक्रोशित होता है तो वो वोट के माध्यम से चोट करने का काम करता है। और 2019 के इस लोकसभा चुनाव में दिल्ली के अंदर कांग्रेस ने जो प्रत्याशी उतारे हैं, निश्चित रूप से जब हम उनके अतीत को देखते हैं तो हम कह सकते हैं कि मजबूत प्रत्याशी मैदान में है और दिल्ली में हम सारी लोकसभा सीटें जीतने का काम कर रहे हैं।
दिग्विजय के भगवा रंग पे क्या कहेंगे जिस तरह से वो कर रहे हैं?
नहीं, दिग्विजय जी के भगवा रंग का क्या प्रश्न हो गया? क्या साधु संत जो है भारतीय जनता पार्टी की बपौती है? क्या साधु संत जो है कांग्रेस के साथ खड़े नहीं हो सकते? दिग्विजय सिंह जी के साथ खड़े नहीं हो सकते? क्या हिंदुत्व जो है वो बीजेपी का है? हम हिंदू नहीं है? तो ये सब चीजें हैं। वो जो चुनाव भोपाल का हो रहा है, उस भोपाल के चुनाव में साधु संत जो है कांग्रेस के साथ खड़े हैं, दिग्विजय सिंह जी के साथ खड़े हैं, तो कौन सा गुनाह कर दिया?
बात करने के लिए शुक्रिया। तो ये थे Pritam Singh जी जो साफ तौर पर कह रहे थे कि हिंदुत्व किसी की बपौती नहीं है। कैमरामैन दीपक शर्मा के साथ अमित दुबे, K news, दिल्ली।